Hii Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture Video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे 8th standard के लिए साइंस सब्जेक्ट का एक नया चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 13 chemical change and chemical bond. तो आज दोस्तों ये चैप्टर का हम लोग पहला Lecture देखेंगे, Lecture नंबर 1। तो बेसिकली आपको पता है दोस्तों, इसके पहले हमारा चैप्टर नंबर 12 कंप्लीट हुआ था, जरूर से आपने वीडियो देखा होगा, अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके देख सकते हो। तो आज का जो चैप्टर है दोस्तों, जो नया चैप्टर शुरुआत करने जा रहे हैं, नाम से ही आप लोगों को कुछ कुछ ना समझ में आ जाएगा, जिसका नाम है Chemical Change या फिर Chemical Bond। Chemical Bond इसको थोड़ा साइड में रखता हूं, इसको हम लोग थोड़ा सा बाद में देखेंगे क्योंकि हमारा ये सेकंड पार्ट है इस चैप्टर में। लेकिन सबसे पहले हम लोग को पढ़ना है chemical change. What do you mean by chemical change? तो बेसिकली अगर हम लोग कोई भी चीज का एक एग्जाम्पल तौर पे समझेंगे कि Chemical Change कोई भी तरीके से हो सकता है, ठीक है ना। आपने बहुत बार सुना होगा कि कुछ Chemical Changes हो रहे हैं, केमिकल रिएक्शन हो रहे हैं। तो ये जो भी Chemical Changes होते हैं या फिर केमिकल रिएक्शन होते हैं, वो क्या होता है, एक एग्जाम्पल आपको मैं देना चाहूंगा। जैसे कि एक आम है, ठीक है ना, एक पेड़ होता है आम का, आम का पेड़ है। आम के पेड़ में आपने देखा होगा जब भी स्टार्टिंग में जब आम आते हैं तो वो ग्रीन कलर के होते हैं और उसका जो टेस्ट होता है, आप खाते भी हो तो वो थोड़ा सा सावर टेस्ट आता है, यानी कि खट्टा टेस्ट आता है। और वही कुछ दिन के बाद, एक या दो महीने बीतने के बाद आप देखोगे तो वो जो आम होता है दोस्तों, वो ग्रीन कलर से चेंज हो जाता है, इसमें येलो कलर में, ऑब्वियसली येलो या फिर ऑरेंज या फिर रेडिश टाइप हो जाता है। आपने देखा होगा depending upon the type of fruit वो चेंज होता है एंड उसका टेस्ट भी लगभग जो खट्टा होता है उससे वो थोड़ा सा मीठे में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये क्यों हुआ दोस्तों? Because ये क्या हो रहा है, एक तरीके से Chemical Change. मतलब जो भी फ्रूट है आपका, मैं सिर्फ मैंगो का एग्जांपल ले लूंगा, बहुत सारे ऐसे फ्रूट्स होते हैं जिनके अंदर कहीं ना कहीं कुछ एक तरीके से केमिकल रिएक्शन चल रहा होता है और वो केमिकल रिएक्शन की वजह से उसके अंदर एक चेंज आ जाता है। That's why वो जो खट्टा वाला आम था, ग्रीन वाला जो आम था, वो कन्वर्ट हो गया एक रेड वाले आम में और मीठे वाले आम में। That is the best example I can say for this chemical change. तो there are so many examples अगर हम बात करेंगे, जैसे आइस का पिघलना, ठीक है ना, बर्फ होता है बर्फ, तो बर्फ को अगर हम लोग नॉर्मली फ्रीजर के बाहर निकाल के ऐसे ही उसको आइडल कंडीशन में रख देते हैं, रूम टेम्परेचर पे रख देते हैं हम लोग, तो धीरे धीरे वो पिघल के पानी हो जाएगा। यानी कि वो सॉलिड स्टेट का जो पत्थर जैसा आइस था, कड़क सा, वो क्या हो गया, मेल्ट होके पानी बन गया। इसका मतलब क्या हो गया, Chemical Changes हो रहा है। तो ऐसे ही बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स है, ठीक है ना। आप आलू जो ले लो, आलू मतलब बटाटा जो होता है आपका पटैटो, उसको आप काट के रख दो, कुछ देर के बाद आप देखोगे तो उसमें रेड कलर का निशान आ जाता है, एक तरीके से ब्लैकिश पड़ने लगता है, ब्राउनिश पड़ने लगता है, रेडिश पड़ने लगता है। यानी कि कुछ ना कुछ अमाउंट ऑफ केमिकल रिएक्शंस जो होता है वो हर एक चीज के अंदर हम लोग को देखने मिलता है। और एक तरीका यहाँ पे बताता हूं, जैसे कि सबसे बेस्ट तरीका है हमारा खुद का। एक एग्जाम्पल यहाँ पे बताऊंगा, जैसे कि हम लोग कुछ खाना खाते हैं, ठीक है ना, जब भी हम लोग कुछ खा रहे हैं दोस्तों, खाने के बाद वो पेट में जाता है, तो पेट में जाने के बाद क्या मिलता है हम लोग को, ताकत मिल जाती है, चलो एनर्जी मिल गई हम लोग को। लेकिन वो जो एनर्जी मिली वो कैसे मिली, पेट में जाने के बाद हुआ क्या, पेट में जाने के बाद भी उसका हो रहा है एक तरीके से केमिकल रिएक्शन। तो जो भी हम लोग सॉलिड फूड भी खाते हैं, कुछ कड़क चीज भी खा रहे हैं, तो उसको चबा रहे हैं और चबाने के बाद वो पेट में चला गया, तो क्या हो रहा है, उसके अंदर होता है एसिड्स। हमारे पेट के अंदर एचसीएल नाम का एसिड होता है एंड दैट एसिड और हमारा जो फूड हमने जो खाया वो दोनों करने लगते हैं रिएक्शन। और साथ ही में बहुत सारे एंजाइम्स भी होते हैं हमारे स्टमक में। कभी बायोलॉजी का जो टॉपिक आएगा तो मैं आपको अच्छे से बताऊंगा कि क्या-क्या प्रेजेंट होता है। एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, एक तरीके से एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, ये सभी चीज आपस में रिएक्शन करते हैं और एक तरीके से केमिकल चेंजेस करवाते हैं सो that वो खाना जो है डाइजेस्ट हो जाए एंड फिर हमें एनर्जी मिल जाए। करेक्ट है ना दोस्तों? तो ये सभी चीज जो मैं बोल रहा हूं, अगर मैं बात करूं आपका फटाके फूटना, that is sound of bursting fire cracker हो गया, कोई भी खाना रखा हुआ है खराब हो गया, उसका स्मेल कैसे आता है, क्यों होता है खराब, क्योंकि उसके अंदर भी एक तरीके से केमिकल रिएक्शन हो गया। तो ये जितने भी चीजें मैंने यहाँ पे बोली, और आप भी आप सोच सकते हो कि कितने ऐसे चीजें होंगे दुनिया में जो केमिकल चेंजेस से होते हैं, एक तरीके से केमिकल रिएक्शन होते हैं, तो वो सभी चीज आ जाते हैं हमारे ये टॉपिक के अंदर जिसका नाम है केमिकल चेंजेस। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज समझ में आ गया होगा आपको कि what do you mean by a chemical change. Examples बहुत सारे देख लिए, लेकिन यहाँ पे और कुछ प्रैक्टिकली एग्जाम्पल्स अगर मैं आपको बताऊं तो लेट्स सपोज कि अगर आप एक कांच का ग्लास लेते हो, ठीक है ना, कांच का ग्लास ले रहे हो आप, और उसके अंदर आप क्या करते हो, थोड़ा सा बेकिंग सोडा डाल दो, ठीक है ना, आप क्या करो बेकिंग सोडा डाल दो। यहाँ पे मैं लिख के दिखा देता हूं कि let suppose I am taking a glass here, petri dish जैसा होता है, ग्लास ले लो, इसके अंदर मैंने क्या डाल दिया, एक तरीके से ये डाल दिया मैंने बेकिंग सोडा, ठीक है, मैंने क्या डाल दिया बेकिंग सोडा, एंड साथ में ये बेकिंग सोडा के अंदर मैं ऐड कर रहा हूं एक स्लाइस जो कि है नींबू का, ठीक है ना, यहाँ पे नींबू का एक जूस मैंने डाल के, लेमन जूस यहाँ पे लिख देता हूं आपको समझाने के लिए, तो लेमन जूस मैंने यहाँ पे डाल दिया। तो जैसे ही लेमन जूस डालूंगा इसके अंदर जाके वो क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। तो लेमन जूस क्या होता है अगर मैं आपको बताऊं, और ये शायद आपको पता होगा कि lemon juice is nothing but acidic in nature, उसके अंदर एक एसिड होता है जिसका नाम है सिट्रिक एसिड। तो हम आगे भी चर्चा करेंगे, रिएक्शन आपको समझाऊंगा, लेकिन वो सिट्रिक एसिड और ये जो मेरा बेकिंग सोडा था N A H C O three, ये दोनों रिएक्ट करके कुछ नया चीज बना देंगे एंड उसका जो टेस्ट था वो सब चेंज हो जाएगा। बेकिंग सोडा का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा होता है, लेमन का टेस्ट खट्टा होता है, दोनों मिल जाएंगे तो कुछ अलग ही टेस्ट बन जाएगा, ना खट्टा रहेगा ना कड़वा रहेगा। तो यहाँ पे कहने का मतलब इधर भी क्या हो रहा है, एक तरीके से केमिकल रिएक्शन हो रहा है। आयरन देखा, आयरन, ठीक है ना, लोहा जो होता है, ठीक है ना, इसको मैं रफ कर लूं सबसे पहले, फिर मैं बताता हूं आप लोगों को, ठीक है। और एग्जांपल बताता हूं केमिकल चेंजेस का, बहुत सारे ऐसे एग्जांपल्स हैं जो आप लोगों को डे टू डे लाइफ में देखने मिलते हैं। लेट सपोज एक आयरन का रॉड है मेरे पास, ठीक है ना, एक आयरन का यहाँ पे रॉड है। तो क्या होता है, आयरन का रॉड आपने जब भी देखा होगा, आपके घर में भी ऐसे बहुत सारे कुछ चीजें होंगे जो आयरन से बने, लोखंड से बने हुए हैं, करेक्ट है। अब कुछ साल के बाद आप उसको नोटिस करते हो या फिर कुछ मंथ के बाद नोटिस करते हो तो वो आयरन के ऊपर ना ऐसे कुछ कुछ पार्टिकल्स जमा हो जाते हैं, ठीक है, कुछ पार्टिकल्स जमा हो जाते हैं रेडिश ब्राउन कलर के। तो वो जो पार्टिकल्स रेडिश ब्राउन कलर के जमा होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रस्टिंग, रस्ट बोलते हैं। और जो प्रोसेस होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, रस्टिंग, यानी कि जंग लग जाना। आपने सुना होगा ना ये वर्ड, जंग लग गया लोखंड के ऊपर। कुछ बेंचेस होते हैं, जैसे क्लासरूम्स में बेंचेस हो गए, इवन कुछ स्टैंड्स हो गए, कुछ पुराने यहाँ पे लोखंड के बने हुए आर्टिकल्स हो गए, आपने देखा होगा उसके ऊपर जंग लग जाता है। तो वो जंग कैसे लग रहा है, यानी कि क्या हो रहा है यहाँ पे, ये आयरन के अंदर ये जो जंग आया रेडिश ब्राउन कलर का एक पाउडर जैसा आप टच करोगे तो निकलेगा बाहर, वो जो जंग निकल रहा है दोस्तों वो क्या है, दैट इज नथिंग बट एक टाइप ऑफ केमिकल रिएक्शन हुआ। किस पे हुआ, आयरन के ऊपर हुआ। अब वो क्यों हो रहा है, क्योंकि अगर मैं आपको यहां पे बताने की कोशिश करूं कि क्या हुआ था वहां पे, केमिकल रिएक्शन किस प्रकार हुआ। लेट्स सपोज कि मेरा जो आयरन होता है उसको हम लोग लिखते हैं फेरस, एफ ई से लिखते हैं उसको आयरन को। अब ये आयरन का मैं रिएक्शन करूंगा किसके साथ, क्योंकि अगर कोई मुझे सवाल पूछता है या फिर आपको भी कोई सवाल पूछता है तो ये आपको आंसर आना चाहिए। क्या आना चाहिए कि कोई पूछेगा बेटा बताओ कि जंग कैसे लगता है, यानी कि रस्टिंग कैसे लगता है। देखो मैं नॉर्मली पढ़ाता हूँ आपको इस तरह पढ़ाता हूँ कि आपको हर एक चीज कंसेप्चुअल क्लियर करके देता हूँ, ये आप लोगों को ध्यान में होगा कि हर एक चीज के गहराई में उतरता हूँ और आपको बताता हूँ। दैट्स वाई ये चैनल आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है एंड जैसे कि आपको पता है हर चीज यहाँ पे मिल जाती है, ठीक है। तो आयरन जो है कब जंग लगेगा आयरन के अंदर, जब वो किसी ना किसी तरीके से ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा। अब ऑक्सीजन के साथ जब रिएक्ट करेगा तभी तो बनाएगा वो फेरस ऑक्साइड, ठीक है ना। Oxide F E two O three भी बना सकता है, ferrous oxide F E O, ferrous oxide F E two O three, ठीक है। अब ये जो चीज होता है फेरिक ऑक्साइड बन गया, चलो ठीक है फेरिक ऑक्साइड बन गया, लेकिन ये जो ऑक्सीजन है कैसे आया, सवाल ये भी उठता है। जैसे मैंने बोला कि आयरन है आपके घर में, अगर उसके ऊपर कोई भी तरीके से पेंटिंग नहीं है, सिर्फ आयरन है, वो खुला आयरन है, तो ऑक्सीजन हवा में प्रेजेंट है तो उसके ऊपर अटैक करेगा एंड जाके उसके साथ रिएक्ट कर लेगा और जंग बना लेगा, उसके ऊपर रस्टिंग का फॉर्मेशन करेगा। इस तरह होता है। और आपने देखा होगा कभी पानी लगने की वजह से भी आयरन जो है, लोखंड होते हैं जो खराब होते हैं। क्यों? क्योंकि पानी के अंदर भी क्या होता है, ऑक्सीजन एच टू ओ, तो ऑक्सीजन है ना उसके अंदर, तो वो भी रिएक्ट कर लेता है और जहां में क्या बना लेता है, रस्टिंग बना लेता है। तो दिस इज प्रोसेस. ये जो प्रोसेस हुआ एक तरीके से क्या हुआ, केमिकल चेंजेस तो हुआ। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये Chemical Change जो एक तरीके से टॉपिक है हमारा, ये आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा है, ये जो आपको है बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा भी होगा, क्लियर है। तो यही चीज हम यहाँ पे बताने की कोशिश करते हैं। There are so many example. Iron का ले लो, एप्पल ले लो, एप्पल को काट करके थोड़ा से देर रख रख लो, ठीक है ना, एप्पल को कट कर दो एंड कुछ देर तक ऐसे विदाउट फ्रिज, फ्रिज में मत रखना, नॉर्मली ऐसे ही रख देना, तो आप देखोगे तो वो थोड़ा सा ब्राउनिश कलर का हो जाएगा, रेडिश कलर का हो जाएगा। ब्रेड का टुकड़ा ले लो, रोटी का टुकड़ा ले लो, छोड़ दो कुछ दिन के बाद, उसके अंदर भी यहाँ पे कुछ ना कुछ आपको चेंजेस देखने मिलेंगे। तो ये जो भी चीजें हैं, बनाना ब्लैक हो जाता है, चार पांच दिन तक बनाना अगर पड़ा रह गया ऐसे ही फ्रिज के बाहर तो उसके अंदर भी ब्लैकनेस आ जाता है। बहुत सारे ऐसे चेंजेस केमिकल्स में भी देखने मिलते हैं। तो these are all we can say it as chemical changes. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये सभी चीज आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या मैंने बताने की कोशिश की है यहाँ पे। जैसे कि बहुत सारे यहाँ पे, अ, एक्सपेरिमेंट भी दिए हैं, बहुत सारे आपको गैसेस भी देखने मिलेंगे कि अगर आप क्या करते हो, कार्बन डाइऑक्साइड निकालना चाहते हो किसी भी पर्टिकुलर चीज से, तो आप जैसे मैंने बोला N A H C O three में आप जब भी लेमन सिट्रिक एसिड ऐड किए तो वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड होने का लिबरेशन होएगा, उसके अंदर से एक बबल जैसा फॉर्मेशन होगा। वो आपके, अ, सिलेबस में इंक्लूड किया हुआ है कि वो यहाँ पे बताया हुआ है कि यहाँ पे एक तरीके से आपको बबल्स देखने मिलेंगे एंड दैट बबल्स क्यों हुआ, बबल्स, बबल्स जो आ रहे हैं दोस्तों वो इसलिए हो रहा है क्योंकि उसमें से कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो लिबरेट हो रहा है वहां पे। क्लियर है दोस्तों? ओके, और जब भी हमने ये सब इतने सारे चेंजेस की अगर बात करें तो वो चेंजेस जो बोला मैंने कि स्टार्टिंग में मैंने वो, अ, N A C A three baking soda लेके उसके ऊपर जो नींबू डाला, अब वहां पे एक चीज देखने मिला कि उसका जो प्रॉपर्टी है वो तो चेंज हो गया, क्योंकि उसके अंदर क्या हो गया, केमिकल रिएक्शन, एंड वो केमिकल रिएक्शन होने की वजह से वहां पे हो गया Chemical Change. अब वो Chemical Change होने की वजह से क्या हो रहा है, अगर मैं आपको कोई पूछेगा, मुझे भी कोई पूछता है, आपको भी कोई पूछता है, तो आपको जवाब देने आना चाहिए, ठीक है। तो आपको कोई पूछता है कि ये जो Chemical Change हो रहा है वो क्यों हो रहा है और क्या लेना देना है, अगर ये Chemical Change हो भी गया तो कुछ नुकसान है क्या, कुछ फायदा है क्या? Yes, there is a advantage also, there is a disadvantage.
क्या है, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल बताया आम का। अब आम का कच्चा है वो, अगर वो पक जा रहा है तो उसका दाम बढ़ जाता है। We know that कि आम जो है जब पक जाता है तो कुछ अच्छे मार्केट में बिकते हैं, तो उसका एडवांटेज हो गया। वही चीज अगर मैं बताऊं कि आपका एक एप्पल है, उसको आपने काट के रख लिया तो क्या हो जाएगा, दो दिन बाद खराब हो जाएगा, तो उसको आप खा सकते हो क्या, नहीं खा सकते। रोटी है, खा सकते हो क्या, नहीं खा सकते हो। ब्रेड है, खा सकते हो क्या, नहीं खा सकते। तो ये क्या हो रहा है, एक तरीके से डिसएडवांटेज होता है। यानी कि कोई भी केमिकल रिएक्शंस में कुछ एडवांटेज होते हैं, कुछ डिसएडवांटेज होते हैं, लेकिन ओवरऑल चीज हमें यह समझना है कि उसके अंदर क्या हो रहा है, एक तरीके से Chemical Change हो रहा है। क्लियर दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर चीज आपको क्लियर हो गया होगा। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं chemical change and word equation, किस तरह से Chemical Change हो रहा है और इसको इक्वेशन के फॉर्म में कैसे हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है ना, इक्वेशन। ओके, अब इक्वेशन अगर की मैं बात करूं normally, let's suppose I am taking one more example here कि अगर कोई भी Chemical Change हो रहा है, ठीक है, तो केमिकल उसके अंदर का जो केमिकल मैटर होता है, कंपोजिशन जो होता है, जो अमाउंट होता है कंपोजिशन का, वो भी चेंज होता है। किस तरह होता है यहां पे मैं आपको बताऊंगा। Let's suppose I am taking a example here, अगर सेम चीज यहां पे ले रहा हूं कि अगर मैं अपना क्या ले रहा हूं, बेकिंग सोडा, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, पेट्री डिश के अंदर मैंने नींबू लिया और सोडियम बाइकार्बोनेट लिया। तो मैं अगर बताऊं कि मैं सबसे पहले ले रहा हूं बेकिंग सोडा, ठीक है, मैं क्या ले रहा हूं, बेकिंग सोडा। मैं, मैं आपको क्या बता रहा हूं कि केमिकल चेंजेस कैसे हो रहा है और उसको इक्वेशन के फॉर्म में कैसे लिख सकते हैं, मैं आपको वो बता रहा हूं। तो यहां पे केमिकल इक्वेशन जो होता है हमेशा हम लोग को रिटर्न फॉर्म में लिखना होता है, क्योंकि कभी भी आप कोई केमिकल रिएक्शन बताओगे या फिर Chemical Change बताओगे तो उसको रिटर्न फॉर्म में लिखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि आपको कोई पूछेगा, एक नॉर्मल रिएक्शन बताता हूं कि कार्बन है और ऑक्सीजन है, दोनों रिएक्ट करके बन गए कार्बन डाइऑक्साइड, बताओ कैसे हुआ। तो मैं लिख के बता सकता हूं कि whenever carbon gets reacted with oxygen will get carbon dioxide. इस प्रकार हम लोग क्या बोलते हैं, लिख के दिखाते हैं। और ये जो चीज होता है दोस्तों, इसी को तो बोलते हैं हम लोग equation, chemical reaction, chemical equation. तो हमें हमेशा क्या करना होता है, कोई भी पर्टिकुलर चीज जो हम लोग मुंह से बोलते हैं कि रिएक्शन हो रहा है तो उसको लिख के दिखाना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और यही चीज तो हमें सीखना है, ये बेसिक आप पढ़ रहे हो एट में, जैसे सब हायर में जाओगे ना वैसे इसका मतलब जो है, वैल्यू जो है आपको पता चलेगा। तो मैं बात करता बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा में क्या ऐड कर रहा हूं दोस्तों, मैं, मैं प्लस से लिखते हैं हम लोग सिंबल नॉर्मली इक्वेशन में। तो बेकिंग सोडा में मैं ऐड कर रहा हूं लेमन, यानी कि नींबू। अब नींबू में मैंने क्या बताया आपको, एक एसिड होता है जिसका नाम है सिट्रिक एसिड, ये आप लोग को याद रखना है। नींबू में क्या होता है, सिट्रिक एसिड। तो सिट्रिक एसिड जब भी बेकिंग सोडा में जा रहा है दोस्तों, तो citric acid plus baking soda या फिर सोडियम बाइकार्बोनेट भी बोलते हैं, वो भी आप लिख लेना दोस्तों, यहाँ पे सोडियम बाइकार्बोनेट भी लिख सकते हो। तो हमेशा याद रखना कि जब भी ये रिएक्शन होंगे तो आपको मिलेगा सॉल्ट प्लस वाटर। ये आपको याद दिलाऊंगा मैं एक टॉपिक की जो कि हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, in the previous chapter, that is ये क्या है, सिट्रिक एक एसिड है, ठीक है, ये क्या है, एक एसिड है, और मैं रिएक्ट कर रहा हूं, बेकिंग सोडा क्या है, एक तरीके से बेस है। तो whenever we react acid and base it forms salt plus water. याद आया दोस्तों, ये जो टॉपिक है दोस्तों, ये आपको याद आ रहा होगा, ये जो टॉपिक है, अगर कोई भी एसिड और कोई भी बेस जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो वो सॉल्ट एंड पानी बनाते हैं, नमक और पानी बनाते हैं, और ये जो रिएक्शन होता है इसी को तो हम लोग बोलते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था, तो आपको याद होगा, सेम वही चीज है। और ये जो तरीका था लिखने का, सिट्रिक एसिड और बेकिंग सोडा को मैंने प्लस किया, सॉल्ट एंड वाटर मिला, ये जो तरीका था लिखने का, ये जो हमें मिला इसको हम लोग लिख सकते हैं प्रॉपर इक्वेशन के फॉर्म में भी, और इसी को तो हम लोग बोलते हैं केमिकल इक्वेशन। अब इसको मैं प्रॉपर लिख के दिखाता हूं। सिट्रिक एसिड ये आपको पता है, सोडियम बाइकार्बोनेट ये आपको पता है। अब इसका जो रिएक्शन हुआ है, सॉल्ट कौन सा बना, हमें कार्बन डाइऑक्साइड मिला और पानी आपको पता है एच टू ओ, तो कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर यहाँ पे हम लोग को मिल रहा है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये पर्टिकुलर चीज आपको अच्छे से हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया होगा। ओके, और ये चीज को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन बोलते हैं, ये भी मैंने आपको बता दिया। अब बात कर लेते हैं, ये तो हम लोग का नॉर्मल केमिकल चेंजेस हो गया, लेकिन अब थोड़ा सा बात करेंगे कि केमिकल चेंजेस हमारे एवरीडे लाइफ में कैसे होता है। ये एक मोस्ट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक से आपको मैं एक्सप्लेन करता हूं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसको रफ कर लेता हूं थोड़ा, एंड उसके बाद आपको मैं यहां पे बताता हूं। Okay, for example, if I am talking about a chemical reaction which are occurring in our day to day life, हर दिन अगर कोई एक ऐसा केमिकल रिएक्शन हो रहा है, तो सबसे पहले जो टॉपिक मैं आपको बताना चाहूंगा और जो सिलेबस में भी आपके इंक्लूड है, जो कि है रेस्पिरेशन, ठीक है। रेस्पिरेशन ये वर्ड का मतलब आपको पता होगा, नहीं पता है तो मैं आपको बता दूंगा, कोई बात नहीं दोस्तों। रेस्पिरेशन, अब ये रेस्पिरेशन जो पढ़ा वो क्या हो रहा है, ये एक ऐसा केमिकल चेंज है जो नेचुरली हो रहा है, ठीक है। ये चीज जो हम लोग पढ़ रहे हैं अभी, वो हम लोग सबसे पहले मैं बताऊंगा नेचुरली कुछ चीज कैसे होता है, फिर मैनमेड जो है हम लोग अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। लेकिन आज मैं आपको सिर्फ बताना चाहूंगा कि कुछ ऐसे केमिकल रिएक्शन भी जो होते हैं हमारे डे टू डे लाइफ में, हमारे आसपास होते हैं, हमारे सराउंडिंग में होते हैं, हमारे घर में होते हैं, हमारे किचन में होते हैं, हमारे बॉडी के अंदर होते हैं, ये सभी चीज हम डिस्कस करने वाले जो कि नेचुरल तरीके से होते हैं। तो first of all we are learning about the naturally chemical changes, और उसमें से सबसे पहला जो टॉपिक है हमारा वो है रेस्पिरेशन। अब रेस्पिरेशन का बेसिक मीनिंग तो आपको पता है, क्या होता है रेस्पिरेशन? सांस लेना, सांस छोड़ना, that is the basic meaning of respiration. अब सांस लेने और छोड़ने में क्या इतना केमिकल रिएक्शन है, ये सोचने वाली बात है। तो ये जो चेंजेस हो रहा है दोस्तों, ये भी एक केमिकल चेंजेस हो रहा है। थोड़ा सा सोच के बताओ मुझे, ये मैं आप लोग से जवाब चाहता हूं, थोड़ा सोचो कि अगर मैं ऑक्सीजन ले रहा हूं तो कार्बन डाइऑक्साइड कहां से आ रहा है भाई? अगर मैं ऑक्सीजन ले रहा हूं अंदर, ऑक्सीजन लिया, आप निकाल तो कार्बन डाइऑक्साइड रहे हो ना, पढ़ा है कि नहीं पहले कि हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, करेक्ट है ना? तो ये जो ऑक्सीजन आप अंदर ले रहे हो और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकाल रहे हो, ये कहां से आ रहा है भैया? तो सवाल यही है, और इसी में आपका जवाब भी छुता, छुपा हुआ है, जो कि आपका रेस्पिरेशन और केमिकल चेंजेस। यानी कि जब भी आप ऑक्सीजन अंदर ले रहे हो, और क्या होता है ऑक्सीजन के साथ कि हमारे बॉडी में होते हैं एक तरीके से न्यूट्रिएंट्स। अब न्यूट्रिएंट्स कौन से फॉर्म में होते हैं, यहां पे मैं बताऊंगा कि हम लोग जो भी खाते हैं उससे मिलती है हमें एनर्जी, लेकिन डायरेक्ट मिल जाती है क्या एनर्जी? नहीं, हम लोग जो खाते हैं वो होता है stored in the form of glucose, ठीक है ना, ग्लूकोज जिसको हम लोग बोलते हैं, ताकत एक तरीके से बोल सकते हो। तो हम लोग जो भी खाते हैं वो होता है stored in the form of glucose, and उसके बाद हम लोग लेते हैं हमारे नोज के थ्रू, लंग्स के थ्रू ऑक्सीजन, ठीक है, हम लोग क्या लिए, ग्लूकोज ले रहे हैं और साथ में ऑक्सीजन ले रहे थे हम लोग, ठीक है। यह आ गया हमारे बॉडी के अंदर क्या चला गया, खाना चला गया ग्लूकोज के फॉर्म में और ऑक्सीजन हमने ले लिया। अब ये दोनों जब रिएक्ट करते हैं ना आपस में, तब बनाते हैं कार्बन डाइऑक्साइड एंड बनाते हैं साथ में पानी। यानी कि अगर मैं इसको प्रॉपर तरीके से रिएक्शन के फॉर्म में लिखूं, this is known as the chemical equation. ये दोस्तों ये क्या है, केमिकल इक्वेशन, इस तरह से लिखा जाता है। और इसको एक मैथमेटिकल फॉर्मूला यानी कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला में अगर मैं लिखूं, ग्लूकोज होता है आपका C six H twelve O six plus oxygen होता है आपका ओ टू, ये दोनों बन जाएंगे कार्बन डाइऑक्साइड और ये बन जाएगा पानी। यानी कि जब भी हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं और जो हमारे अंदर जो हम लोगों ने खाया हुआ चीज है that is glucose, वो दोनों आपस में रिएक्शन कर लेते हैं और साथ में बना लेते हैं रिएक्शन करने के बाद कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। वाटर हम लोग को इस्तेमाल हो जाता है, हमारे बॉडी के अंदर इस्तेमाल हो जाता है, और कार्बन डाइऑक्साइड का हमें कोई भी यूज नहीं है, तो हम लोग ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो सेल के अंदर से हमारे लंग्स के पास पहुंच जाता है, लंग्स हमारे नोज के थ्रू या फिर माउथ के थ्रू उसको बाहर निकाल देता है। और आपका सवाल का जवाब भी यही है कि कार्बन डाइऑक्साइड कहां से आता है, यहां से आता है दोस्तों। तो आप लोग को कोई पूछेगा तो ये जवाब जरूर से उसके मुंह पे बोलना कि यस मुझे पता है कि अगर हम ऑक्सीजन अंदर लेते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड किस तरह से बाहर आता है। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया होगा। एंड ये चीज भी क्या है दोस्तों, एक तरीके से केमिकल रिएक्शन ही तो है, केमिकल चेंजेस ही तो है जो हमारे बॉडी के अंदर हो रही है। That's why it is naturally, और इसी चीज को हम लोग रेस्पिरेशन भी बोलते हैं। तो ये तो वर्ड इक्वेशन हो गया और ये हो गया आपका केमिकल इक्वेशन यानी कि केमिकल फॉर्मूला के हिसाब से इक्वेशन। क्लियर है? और एक एग्जांपल है जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड, वहां यहाँ पे मैं लिख के नहीं दिखा रहा हूँ आपको, मैं यहाँ से डायरेक्टली बोल रहा हूँ, you can see your syllabus, तो आप देख सकते हो। तो कार्बन डाइऑक्साइड नॉर्मली एक रिएक्शन में और बताऊंगा कि कार्बन डाइऑक्साइड अगर कार्बन कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ जब रिएक्ट करता है तो वो बनाता है कैल्शियम कार्बोनेट, जो आपके टाइल्स वगैरह बनते हैं कैल्शियम कार्बोनेट जिसको बोलते हैं, उसको बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड और साथ में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दोनों आपस में रिएक्ट जब कर लेते हैं तो साथ में कार्बन, कार्बोनेट, कैल्शियम कार्बोनेट बना लेते हैं और साथ में पानी बनाता है। तो this is also a type of naturally occurring chemical process जो कि अक्सर होता है। और एक है दोस्तों जो कि आपको आज आखिरी बताना चाहता हूं, तो केमिकल नेचुरली जो हमारा प्रोसेस चल रहा था नेचर से होने वाला अपने आप, क्योंकि ये हम लोग नेचुरली लेते हैं ना कि जानबूझ के लेते हैं ऑक्सीजन, अपने आप लेते हैं, नेचुरली है। तो एक और ऐसे ही प्रोसेस है जिसको हम लोग बोलते हैं नेचुरली अकरिंग केमिकल रिएक्शन या फिर केमिकल चेंजेस, जो कि हमारा अगला पार्ट रहेगा। तो ये ए हो गया रेस्पिरेशन। अब दूसरा एक और चीज बताऊंगा जो आप लोग को पता है, ये चीज मैं किसकी बात करने जा रहा हूं जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड वो है दोस्तों हमारा सेकेंड पार्ट जिसका नाम है photosynthesis. Yes you are right, photosynthesis. बात कर लेते हैं इसके भी। जैसे कि हमारे अंदर जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करने का एक प्रोसेस है जिसको हम लोग रेस्पिरेशन बोलते हैं, वैसे प्लांट्स के अंदर भी होता है, वो भी तो लिविंग थिंग है ना, वो लोग भी जीवित चीज है। तो यहाँ पे उनके अंदर भी क्या होता है, एक तरीके से केमिकल रिएक्शन और केमिकल चेंजेस होता है जिसको हम लोग फोटोसिंथेसिस बोलते हैं। तो होता यह है हमारे से उल्टा, हम लोग लेते हैं ऑक्सीजन अंदर और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकालते हैं, वो लोग लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड अंदर और ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं। ये क्यों होता है? क्योंकि एक नेचर बैलेंस होना चाहिए इसके लिए, लेकिन वो हमारा मुद्दा नहीं है। मुद्दा ये है कि किस तरह से केमिकल रिएक्शन हो रहा है। तो उनके अंदर क्या होता है, वी ऑल नो कि प्लांट्स जो होता है वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस से अपना खाना बनाता है, फूड बनाता है। वो क्या करता है, सनलाइट को लेता है, पानी लेता है जमीन में से जो भी हम लोग डालते होंगे, उसके पास क्लोरोफिल पिगमेंट होता है और कार्बन डाइऑक्साइड वो एटमॉस्फेयर में जो हवा में होता है कार्बन डाइऑक्साइड वो लेता है। ये चारों चीज मिला के अपना खाना बनाता है। तो ये जो खाना बनाने वाला प्रोसेस है जिसको हम लोग फोटोसिंथेसिस बोलते हैं, वो एग्जैक्टली क्या है हम लोग चर्चा करेंगे। तो क्या ले रहा है वो, सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड, साथ में क्या ले रहा है दोस्तों, यहाँ पे वाटर, पानी लेता है हमारे जमीन के अंदर से जो भी एब्जॉर्ब हुआ रहता है वाटर लेता है। और क्या बन रहा है जब भी वो रिएक्शन कर लेगा, यानी कि फोटोसिंथेसिस कर लेगा in the presence of sunlight, sunlight के प्रेजेंस से वो क्या कर लेगा, अपना खाना बना लेगा। तब क्या मिलता है हमें, मिलता है एनर्जी, यानी कि ग्लूकोज, जो हमने डिस्कस किया था अभी कुछ दिन पहले, ग्लूकोज मिलता है और साथ में मिलता है पानी, वाटर। ठीक है, तो ग्लूकोज मिल गया, पानी मिल गया। केमिकल इक्वेशन, ये वर्ड इक्वेशन हो गया। केमिकल इक्वेशन कैसे लिखेंगे, carbon dioxide CO2 plus water यानी कि H2O, ये दोनों जब आपस में रिएक्ट कर लेंगे एंड हम लोग को क्या मिलेगा, ग्लूकोज यानी C six H twelve O six plus water, sorry oxygen मिलता है ना, यहाँ पे मैंने गलती से लिख दिया ऑक्सीजन, ठीक है ना, ऑक्सीजन मिलता है हमें। प्लांट्स जो होते हैं वो क्या निकालते हैं, ऑक्सीजन बाहर निकालते हैं, तो वो निकालेंगे ऑक्सीजन। यहाँ पे मैं नीचे लिखता हूँ, स्पेस खत्म हो गया, ऑक्सीजन, ठीक है, और यहाँ पे हम लोग लिखेंगे O2। तो क्लियर हो गया दोस्तों, जिस प्रकार हमारे में केमिकल चेंजेस हो रहा था उसी में इस, उसी प्रकार फोटोसिंथेसिस की वजह से प्लांट्स में भी चेंजेस हो रहा है कि कार्बन डाइऑक्साइड और पानी दोनों आपस में रिएक्ट करके क्या बना रहे हैं, ग्लूकोज, एंड इसके वजह से क्या बन रहा है, ऑक्सीजन बन रहा है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये आपको बेसिक जो चीजें मैंने बताई आज आपको, that is naturally occurring chemical changes किस तरह नेचर के द्वारा होता है रेस्पिरेशन और फोटोसिंथेसिस में, ह्यूमन बींग्स में, एनिमल्स में और प्लांट्स में, ये आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हो गया होगा। अगला जो लेक्चर होगा दोस्तों, हमारा लेक्चर नंबर टू जब लेकर आऊंगा, उसमें आपको सिखाऊंगा कि कैसे मैन मेड तरीके से हम लोग जानबूझ के कुछ केमिकल चेंज करवाते ताकि हमारा फायदा हो सके। ये सब चीज हम लोग डिस्कस करेंगे हमारे अगले लेक्चर में। तो बस आज आप इतना ही स्टॉप करता हूं आज के लिए। बस आपको ये कमेंट करके बताना है फटाफट से कि हमारा ये जो आज का लेक्चर है कैसा लगा है हमारा लेक्चर आपको, ये प्लीज फटाफट से कमेंट करके बताइए, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए दोस्तों, यूजफुल लग रहा है, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोगों के साथ, फटाफट से शेयर करो। एक न्यू मेथड्स पढ़ाने का साइंस का और भी एफिशिएंट तरीके से और भी खुल के पढ़ाने का, ये बहुत ही बेहतरीन लग रहा होगा आप लोगों को। तो एंड फटाफट से ये आइडिया जो है सबको शेयर करो सो that हमारे साथ मैक्सिमम पीपल जुड़ सके दोस्तों। फटाफट से शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.